वेलकम दोस्तों स्वागत है आप सब को हमारे यूटीब चैनल के आरिक जामे दोस्तों मुझे पता है कि आप सबने अपना रिजल्ट जो है चेक कर लिया है कुछ लोग बहुत खुस हैं तो कुछ लोग दुखी है क्योंकि दोस्तों इस साल रिजल्ट का जो परतिसत है वो 75% थे यानि 75% विद्यार्थी पास किये गए हैं जबकि 25% विद्यार्थी फेल हुए हैं तो दोस्तों जीन विद्यार्थियों को लगता है कि उनको जो नंबर मिलना चाहिए वो नंबर नहीं मिला है क्योंकि दोस्तों बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो मुझे कमेंट कर रह उनका जो है supplementary यानि जो होता है compartmental exam जो होता है वो कब होगा यह सारी जानकारी में इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपको number कम मिले हैं तो आपको क्या करना चाहिए आपको copy recheck करने के लिए क्या क्या तैयारी होती क्या क्या process होती है सारी जो है information में इस video में दूँ क्योंकि jacks are related आपको सारी information इस channel के द्वारा मिलती रहती है जैसे ही कोई नई update आती है आपको information में देते रहता हूं तो इसके लिए चैनल को subscribe करके side में जो bell icon उसको जरूर दबा ले तो चलिए video को शुरू करते हैं तो दोस्तों ऐसे student जिनको लगता है कि उनका copy ठीक से नही चेक किया गया है यानि एक्जाम में उसको जितना नंबर मिलना चाहिए था उतना नंबर उसे नहीं दिया गया है copy checking में कोई घडबड़ी है तो वह जो है अपना copy दोबारा से चेक करवा सकता है जहां दोस्तों यह व्योस्ता है कि अगर किसी को लगता है कि उसका copy ठीक से नहीं चेक किया गया है तो वह जो है अपना copy रीचेक करवा सकता है इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों कुछ दिन पहले हमने आपको वीडियो के माध्यम से एक न्यूस दिया था कि अगर किसी स्टुडेंस को ऐसा लगता है कि उसका copy ठीक से नहीं चेक किया गया ह है लेकिन दोस्तों ये बता दू कि कुछ दिन पहले एक न्यूस पेपर के माध्यम से आपको इंफोमेशन में ने दिया था जो कि आया था जैक बोड से कि इस साल जो है ओनलाइन की वावस्ता की गई है कि आप जो है ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं अपना copy रीचेक करवाने के लिए और दोस्तों एक copy चेक करने के लिए आपको कितना रुपिया देना होगा यह मैं बता दे रहा हूं देखिए दोस्तों कुछ दिन पहले बिहार बिहार बोड का जो रिजल्ट आया था उसके बाद बहुत सारे student ने अपना copy रीचेक करवाया तो उसको जो है परतियक अभी तक जैक बोड ने नहीं दिया है या फिर कव से आवेदन आप कर सकेंगे इसके लिए यह भी जैक बोड ने कोई information नहीं दिया है जैसे ही कोई information मिलती है मैं आपको inform कर दूंगा वीडियो का वाध्यम से इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दें और साइ इसके लिए देखिए जैक बोड ने अभी तक कोई information नहीं दिया गया है और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अभी तक जो है इसकूल नहीं खुले है तो इसकूल जब तक आपका नहीं खुलता है एक्जाम नहीं करवा पाएगा जैक तो इसकूल खुलने के ब बताई गई है लेकिन अभी तक जो है कोई official जानकारी नहीं दी गई है कि आपका compartmental या supplementary exam जो है कब से करवाया जाएगा मैं आसा करता हूं कि आपके जितने भी सवाल है उसका जवाब में दे पाया है और दोस्तों अगर jackboards related और भी कोई सवाल है आपके मन में तो आप अगरतिया भी फेल हुएं दोस्तों सब के पास ये वीडियो पहुच रा चाहिए तो धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में